हेलो स्टूडेंट्स हमने अपनी पिछली वीडियो में बिच्चो आपका हनी सपल बुक का फूर्थ चेप्टर एन इंडियन अमेरिकन वोमेन इन स्पेस कल्पना चावला शुरू किया था और उसमें हमने पढ़ा था कि वो अंतरिक्ष में जाने वाली भारत में जन्मी प्र और साथियों के साथ कल्पना चावला भी मृत्यों को प्राप्त हुई थी तो आज हम इसका अगला पार्ट शुरू करेंगे मुझे उमीद है पहला पार्ट आपको ठीक से समझ में आ गया होगा तो चलिए बच्चो शुरू करते हैं चप्टर एन इंडियन अमेरिकन वोमे कल्पना चावला ने कहा था कि उसने करनाल में अपने बच्चपन में कभी सपने में भी नहीं सूचा था कि वो अंतरिक्ष की सिमाएं पार करेगी उसने कभी ऐसा नहीं सूचा था तो इस लाइन से हमें यह पता चलता है कि कल्पना चावला करनाल जो की हर्याणा में हैं भारत में वहां यह पैदा हुई थी यही काफी था उसके लिए कि टैगोर स्कूल से सनातक की प्रिक्षा पास कर लेने के पश्चाथ उसने उसके माता पिता ने उन्हें इंजिनिरिंग कॉलेज में दाखिला लेने की अनुमती दे दी थी allowed होता है permission दे देना आग्या देना to attend attend क्या करना है engineering college कि अपनी graduation के बाद वो engineering college ऑटेंट कर ले उसके लिए इतना ही काफी था उसने कभी यू सोचा नहीं था कि वो अंत्रिक्ष की सिमाओं को पार कर पाएगी उसके लिए यही बहुत था कि उसे इंजिनेरिंग कॉलेज में पढ़ने की आग्या उसके मातापिता ने दे दी थी आफ्टर अबच्छोर ऑफ साइंस डिज्णी इन एरो नॉटिक्ल इंजिनेरिंग पाड़ शी वांटेश डिगरी तो थी जो विवाण से संबन्दित इंजिनेरिंग अभि आंत्रे की बोलता है इंजिनिरिंग को टिकेट तो उसमें उन्होंने सिनातक की डिग्री प्राप्त कर लेने के पश्चाथ अगेंस्ट ग्रीट ओपोजिशन फ्रॉम हर फादर और अपने पिता जी के अत्यदिक बिरोध के वाब जूद वो मास्टर्स डिग्री प्राप्त करने के लिए उनाइटिट स्टेट्स ओफ अमेरिका गई मतलब उनके पिताजी नहीं चाहते थे कि वो आगे पढ़ने के लिए इतनी दोर जाएं शी लेटर अर्ण हर पी एचडी इन एरो स्पेस इंजिनिरिंग बाद में उन्होंने अंतरिक्ष्यान इंजिनिरिंग में पी एचडी की डिग्री हासिल की ठीक है पी एचडी का फुल फॉम होता है दोक्टर ओफ फिलोसोफी तो उन्होंने इंजिनिरिंग में पी एचडी की एरो स्पेस इंजिनिरिंग ठीक है अंतरिक्ष यान इंजिनीरिंग में पीच डी की डिगरी हासिल की Kalpna Chawla was the first Indian American woman astronaut to blast off from the launch pad to Cape Canaveral, Florida and participate in a successful mission in space तो Kalpna Chawla जो थी वो अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतिय अमरीकी महिलव थी जो की Florida के Cape Canaveral pad से छोड़े गए अंतरिक्ष यान में अंतरिक्ष में गई और एक सफल अंतरिक्ष मिशन की भागीदार बनी Her family from India cheered along with staff at the Kennedy Space Center as they watched the Columbia lift off जिस समय Columbia ने उपर की और उडान भरी तो उस समय उनका जो परिवार था वो भारतिय परिवार जो था उसका वो Kennedy अंतरिक्ष केंदर के staff के साथ परसंता पूर्वक बातचित वो कर रहे थे खुशिया मना रहे थे, cheered along ठीक है, from India जो इंडिया में उसका परिवार था, वो Kennedy Space Center के staff के साथ Columbia को lift off, मतलब अंतरिक्ष में उडान भरते समय देख रहे थे और परसंता पूर्वक बातचित कर रहे थे cheered along मतलब खुशी मना रहे थे staff के साथ क्यों को जो रहे थे? क्योंकि उनकी बेटी जो थी, वो पहली महिला भारतिय थी जो अंतरिक्ष में इस सफल mission के लिए गई थी कल्पना वाज बॉर्न इन करनाल हर्याना बट वाज अ नेच्रिलाइजड यूएस सिटिजन मेरिड तू फ्लाइट इंस्ट्रक्टर जेन पियरे हैरिसन कल्पना का जनम हर्याना के करनाल शेहर में हुआ था और वो फ्लाइट परमान पत्तर प्राप्त फ्लाइट इंस्ट्रक्टर जो होते हैं जो फ्लाइट के लिए प्रशिक्षन देते हैं लोगों को प्रशिक्षन देते हैं उनका नाम था जेन पियरे हैरिसन उनसे उन्होंने शादी की थी और शादी के बाद उन्हें वहां की सदस्यता प्राप्त हो गए थी, वो वहां United States की नागरिक बन गए थी शादी करने के बाद. So, besides being an astronaut, she was licensed to fly single and multi-engine land, airplanes, single-engine seaplanes and gliders. अंत्रिक शादी होने के अतिरिक्त, उनके पास एक तथा, एक से अधिक इंजन वाले वायूयान, she was licensed, उसको license पराप्त था, to fly, उड़ाने के लिए, क्या, single and multi-engine land, airplanes, एक इंजन और बहुत इंजन वाले, जो airplanes होते हैं, जो जमीन से उड़ते हैं, जिनने वायूयान बोलते है वो उड़ाने का license उनके पास था, और single engine seaplanes, एक इंजन वाले, जलियान उड़ाने का, उनके लाइसेंस पराप्त था, और gliders, gliders उड़ाने का भी उनके पास license था, तो मतलब वो सिर्फ अंत्रिक शात्री ही नहीं थी, बिलकि वो एक licensed fly करने के लिए, उनके पास licensed, वो फ्ला एक इंजन वाले वायूजान उड़ाने के लिए, उनके पास license था, और एक इंजन वाला seaplane, seaplane होता है, जलियान उड़ाने का, और gliders उड़ाने का उनको license पराप्त था, she was also a certified flight instructor, और वो एक certified मतलब जने परमान पत्तर पराप्त हो, जने ये permission हो कि वो लोगों को flight उड़ाना सिखा सके, यानि कि वो एक परमान पत्तर पराप्त, flight instructor भी थी, so after qualifying as a pilot, कलपना began to consider another challenge, applying to NASA's space shuttle program, तो pilot की योगिता पराप्त कर लेने के पश्चात, कलपना एक दूसरी चुनौती के बारे में विचार करने लगी, मतलब वो कुछ और करना चाहरी थी जिन्दुई में, और व हो क्या था, applying to NASA's space shuttle program, NASA के space shuttle program के लिए प्रातना पत्र भीजना, in 1994, she was selected by NASA for training as an astronaut, और 1994 में NASA द्वारा उन्हें क्या चुना गया, सबसे पहले अनुसंदान विज्ञानिक के रूप में, रूप में, training as an astronaut, NASA ने उन्हें उन्हें select किया, अनुसंदान, for training as an astronaut की, उसे astronaut अन्तरिक्ष में जाने के लिए उन्हें, ट्रेनिक देने के लिए चुना गया, उन्नी सो चुनानुए में, ठीक है सुछ पेन आस्ट जब उनसे ये पूछा गया अपने इस क्षेत्र में एक इस्त्री के रूप में उन्हें कैसा लबता है तो उन्होंने क्या उत्तर दिया I really never ever thought कि मैंने कभी भी अपने पढ़ाई के दुरान ये कोई अन्य काम करते समय कभी नहीं सूचा कि that I was a woman कि मैं एक औरत हूं या मैं ऐसा कभी नहीं कर सकती हूं या doing anything else that I was a woman और a person from a small city और ना ही मैंने कभी ये सूचा कि मैं एक छोटे शेहर की रहने वाली विक्ती हूं और a different country या मैं किसी अन्य देश से संबंध रखती हूं I pretty much had my dreams like anyone else and I followed them दूसरे अन्य लोगों की तरह मेरे भी अपने सपने थें और मैं उन्हें सार्थक करने में जूटी रही and I always followed them अपने सपनों का मैंने हमेशा पीछा किया and people who were around me fortunately always encouraged me and said if that's what you want to do carry on और सभाग्य से मतलब मेरे किस्मत से मेरे नजदीकी लोग हमेशा मुझे प्रोचसाहित करते थे और कहते थे कि यदि तुम यही करना चाहती हो if that's what you want to do carry on कि अगर तुम यही करना चाहती हो तो तुम इसी में जुटी रहो बच्चों आज हम इस चप्टों को यही पर स्टॉप करेंगे और अगले पार्ट को हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे अब आप इसे खुद पढ़ें और जो डिफिकल वर्ड्स हैं उन्हें अपने पास नोट करें उनके मेंनिंग्स जो हैं वो ढूनने की कोशिश करें sentences बनाएं और reading की practice करते रहें क्योंकि अगर आप reading नहीं करोगे तो आपको read करना नहीं आएगा और read करना नहीं आएगा तो समझ में नहीं आएगा घर पर रहो बच्चो अपना ध्यान रखो और घर पर रहकर अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहो बाई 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 and have a nice day